No, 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 hear me, I say, hear me, I say, you are very loud, you want news, always, I am also experienced, I have seen so many political changes in this country, we are in NDA, I am going for NDA meeting, in course of time, anything will report to you, thank you. टो चंद्रबाबू नाइडू को आप सुन रहे थे, चंद्रबाबू नाइडू की NDA की सरकार में बड़ी भूमिका होने जा रही है, TDP सुत्रों के हावाले से ये ख़बर सामने आती वी, जिसमें चंद्रबाबू नाइडू लोगसभा स्पीकर और केंद्र सरकार में कम से क पांच महत्वपूर्ण मंत्री पद मांग सकते हैं जी आंद्रप्रदेश को विशेश राजिका दर्जा या उसके बदनेक बड़ा आर्थिक पैकेज हासल करना चंद्रबाबु नाइडू की प्रात्मिक्ता में है चंद्रबाबु नाइडू को NDA का समन्व्यक बनाने पर भ रही है तो देखे टीडीपी सूत्रों के हावाले से हाला कि ये बड़ी खबर जिसमें कहा जा रहा है कि संभौता पांच महत्वपूर्ण मंत्राले जो है वो टीडीपी की तरफ से मांग के तोर पर रखा जा सकता है आंद्रप्रदेश के लिए विशेश आर्थिक पैकेज की मांग की जा सकती है और एंडिये के समन्वेक भी चद्रबाबू नाइडू जो है वो बन सकते हैं ये सूत्र जानकारी दे रहे है और अब बात मीसा भारती की जिन्होंने पहली बार जीत हासिल की और इस हासिल को करने के बाद जो सर्चिफिकेट रहे हाथ में था जीत के बाद उस सर्चिफिकेट को अपने पिता लालु प्रिसाथ को दिखाती ही वो नजर आ रही है पिता और बेटी की ये तस्वीर मीसा भारती ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर पूस्ट की है तो खुशी का ठिकाना एक पिता के लिए भी बिल्कुल इस पत्र को देखकर नहीं रहा होगा क्योंकि ये एक लंबे इंतिसार के बाद तीसरी बार उस चुनावी जंग में वो उतरी राब करपाल यादों के सामने और उसके बाद जीत हासिल की उलहुने और जीत के सर्टिफिकेट को अपने पिता को दिखाती हुई मीशा भार्टी लालु प्रसाथ की बड़ी पुत्री तो प्रिधान मंत्री नरेंद्र मोदी के नित्रितु में एंडी ने लोक सभा चुनाव में तीसरी बार जीत की हैट्रिक लगा दिया है अपने प्रसाथ की नरेंद्र मोदी की एक जुटता को दिखाया गया है मोदी जी और नित्रिक जी को हैट्रिक की बधाई देखिए ऐसे तमाम पोस्टर आपको राधानी पत्ना के चौक चराहों पर नजर आ जाएंगे पटना के आएकर गोलंबर से इस खबर पर ज्यादा जानकारी दे रहें न्यूज एटीन समवादाता अमिद कुमार